जै भीम साथियों, कई दिन हो गए अब हमारी देश भर में तेजी से बढ़ रही है, मोधी सरकार तो सो रही है पर इतने दिन बीच जाने के बाद अब सुप्रीम कोट ने जाग कर मोधी सरकार को फटका रहा है, का है देश को राष्ट्रे आपदा के स्तर पर ला दिया आपन ये कहकर कि कहीं से भी ऑक्सीजन लाइए पेशेंट्स के लिए है प्र और प्रक्रिया पर और लॉग्ड़ान करने का अधिकार सिर्व राजज सरकार को हो, कोड को नहीं हो एक दिन का नोटिस दिया है, कल मोधी सरकार को वापस जवाब देना है पर सवाल तो यही है कि किंद सरकार के पास कुछ बचा भी है आखिर दिखाने को, कहां से आएगा जोड तोड़ कर एक दिन में ये राष्ट्रिय प्लान, एक दिन में कैसे आएगा, पिछले कहीं मैनों से सो रही थी सरकार, रोज हजारों की संख्या में आज मौत हो रही है द सुप्रीम कोट की बेंच ने कहा है कि ये कन्फ्यूजन और डाइवर्जन कर रहा है, हम एक जगा पर सुप्रीम कोट में हर चीज़ पर स्पष्टता चाहते हैं दिल्ली हाई कोट ने केंदर सरकार पर तलक टिपनी करते हुए कहा था, गिर गिराईए, उधार लीजे या फिर चोरी करिये, लेकिन ऑक्सीजन लेकर आईए, हम मरीजों को मरते नहीं देख सकते आप उद्योग से अस्पतालों में ऑक्सीजन की आपूर्ती को स्थानांतरित करने के लिए इंतजार क्यों कर रहे हैं अभी तक दिल्ली के कई अस्पताल, जैसे की बड़े-बड़े अस्पताल, मैक सिटी हॉस्पिटल, सरोज सुपर स्पेशालिटी, ये दिल्ली हाई कोट का दरवाजा खट-खटा चुके हैं कि इनके ऑक्सीजन कुछ घंटों में खतम होने वाला है, उन्हें जल्द ही उपलब्द कर आया गया था, वहीं आज प्रदान मंतरी नरिंद मोदी में देश भर में ऑक्सीजन की आपूर्ती की समीक्षा करने और इसकी उपलब्दता को बड़ावा देने के लिए एक उच्च स्तर्य बैठक की अध्यक्षता भी करी, मीटिंग में कहा कि ऑक्सीजन की जमा खोरी पर को अंतर राज्य आपूर्ती की फ्री इजाजत दे दी है, सरकार इतनी बुरी तरह विफल हुई है कि आक्सीजन, दवाईया और बेड्स उपलब्द कराने का काम अब लोग एक दूसरे के सहारे से सोशल मीडिया के जरिये कर रहे हैं, केवल एक दूसरे पर ही निर्भर हैं सरकार पर विश्वास आज ना के बराबर है, आम तोर पर जब सरकार विफल होती है तो आम इंसान न्याए पालिका को आशा की किरन की तरह देखता है, पर सर्वोच्चे न्यायाले पिछले कुछ सालों में ज्यादा तर सरकार के पक्ष में नजर आया है, क्या इस बार विश्वासियों को राहत की सांस मिलेगी, आपसे एक स्पेशल अपील है, ये पब्लिक हेल्थ अपील हम कर रहे हैं कि आप अपना ध्यान भी खुद रखिए, खुद सुरक्षित रहे, बाहर मत जाए, कम से कम जाए, मास्क पहनिए, दूरी बनाए रखिए, हाथ धोईए और हो सके तो किसी की मदद जरूर करते रहेगा, इस वीडियो को ज्याज़ादा शेयर कीजिए, करोना से रिलेटेट जितने भी हम वीडियो कर रहे हैं, ये सब को बताईए, ये इन्फॉमेशन, जानकारी, इस देश में हर नाकरी को लापाना बहुत जरूरी है, खास कर इ बेल आइकन दबाईए, तुरंत ही हम कोई भी वीडियो डाले, आपको नोटिफिकेशन उसी समय मिल जाए, आप चाहे तो हमारे को फेस्बुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, दे न्यूस्पीक, जै भीम